Hello everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में बात करेंगे hssc के द्वारा न्यू अपडेट नोटिस की। जैसा कि आपको पता है कि एसआई का एग्ज़ाम आने आ, वाला है। अभी आप देख सकते हैं हरियाणा कर्मचारी चयन आयोग ने प्रश्न पत्र और ओएमआर शीट पर लगाया गया है बार कोड। आपको पता ही है कि भाई महिला कांस्टेबल का एग्ज़ाम हो चुका है और अभी इसी संडे एसआई का एग्ज़ाम है, तो पेपर लीक ना हो इसके लिए बार कोड लगाया गया है जिससे कि इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। और जो हमारे लिए मेन न्यूज़ है वो देखिए, 31 मार्च 2022 तक 40,000 युवाओं को आयोग दे देगा नौकरी। इसका कहने का मतलब ये है कि भाई नए सिरे से गठन हुआ है अध्यक्षता, मतलब इनके अध्यक्षता में, और इन्होंने बताया कि 24 मार्च से 22 सितंबर तक लगभग 7000 पदों पर नियुक्तियां हो चुकी हैं। 22 सितंबर से 31 दिसंबर 2021 तक 15,000 पदों पर सिलेक्शन हो जाएगा। और ये भी बताया कि 1 जनवरी से 31 मार्च 2022 तक 25,000 पदों पर नियुक्तियां कर दी जाएगी। और उन्होंने पूछने पर बताया कि आयोग ने ये तय कर रखा है कि लिखित परीक्षा के 3 महीने के अंदर अंदर आपको अंतिम सूची जारी करनी है, मतलब फाइनल रिजल्ट आपको निकाल देना है। इन पदों का परिणाम होगा घोषित, तो आप देख लीजिए यहाँ पर 2022 31 मार्च तक पीजीटी के लगभग 15,000 पद, पुलिस सिपाही के 5,500 और अन्य कैटेगरी के कम संख्या लगभग 4,500 पदों का अंतिम जो परिणाम है वो यहाँ पर 31 मार्च 2022 तक घोषित कर दिया जाएगा। क्या रहेगा शेड्यूल? 26 सितंबर 2021 को पुलिस सब इंस्पेक्टर पुरुष और महिला पदों के लिए लिखित परीक्षा होगी। इसके बाद 29 सितंबर से पुलिस कमांडो के 542 पदों के लिए, पुलिस महिला सिपाही के 1100 और सब इंस्पेक्टर के महिला पदों के 465 पदों के लिए दौड़ और फिजिकल मापतोल प्रक्रिया शुरू होगी, जो कि 20 दिन चलेगी। अंतिम परिणाम आपका 15 नवंबर 2021 तक यहाँ पे घोषित कर दिया जाएगा। आयोग ने बताया कि अध्यक्ष ये भी बताया कि भाई यहाँ पर जो अंतिम परिणाम है 15 नवंबर तक आ जाएगा आपका। आयोग ने बताया कि 29, 30 और 31 अक्टूबर 2021 को पुलिस पुरुष सिपाही पद के लिए लिखित परीक्षा आपका जो मेल कांस्टेबल का है वो 31 अक्टूबर तक हो जाएगा। और 14 नवंबर 2021 को पीजीटी संस्कृत के लिए लिखित परीक्षा होगी, एएलएम के लिए नवंबर में, और इसके अलावा 11 से 12 दिसंबर को ग्राम सचिव पटवारी के लिए। आईटीआई पदों के लिए जो स्वास्थ्य पदों के परिणाम है वो 31 दिसंबर तक आ जाएंगे। इनके लिए ऑनलाइन दस्तावेज जांच प्रक्रिया शुरू की जाएगी। और उन्होंने बताया कि हेल्थ डिपार्टमेंट में लगभग 6000 पदों के लिए अंतिम परिणाम 31 दिसंबर तक घोषित हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं। और पीजीटी संस्कृत के लगभग 600 पदों का अंतिम परिणाम भी 31 दिसंबर तक हो जाएगा। तो बहुत जल्दी यहाँ पर रिजल्ट जारी कर दिए जाएंगे और इसी साल दिसंबर तक आपके आईटीआई और जो पीजीटी संस्कृत है उन लोगों का रिजल्ट आने के पूरे पूरे चांसेस हैं। सारे एग्जाम्स हो जाएंगे इसी साल। सो, ये थी अपडेट hssc के रिगार्डिंग। और इससे नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे नॉर्मलाइजेशन बेस की, जो कि hssc ने फॉर्मूला जारी कर दिया गया है कि आपका नॉर्मलाइजेशन किस बेस पे होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you so much, thank you for watching.